जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी अपडेट sidhu moosewala का हत्यारा Lawrence Bishnoi को लेकर ऐसी अपडेट सामने आई है जिसे सुनकर आप चौंक उठेंगे। आपको बता दें, sidhu moosewala जी की हत्या के डेढ़ साल बाद Lawrence Bishnoi ने ऐसा बयान दिया है हाई कोर्ट में जिसे सुनकर आपकी रूह कांप उठेगी। आपको बता दें, इस बयानबाजी के बाद जो है Lawrence Bishnoi को मारने के लिए प्लानिंग चल रही है अब सिद्धू के फैंस के द्वारा। जी हाँ, सिद्धू के फैंस बहुत ज्यादा गुस्से में हैं क्योंकि डेढ़ साल से ऊपर बीत चुका है और अब तक sidhu moosewala जी को जस्टिस नहीं मिला है। और अब तो आपको बता दें कि Lawrence Bishnoi ने अर्जी लगाई है हाई कोर्ट में, लॉरेंस के वकील के द्वारा ये अर्जी लगाई गई है कि लॉरेंस को सिद्धू के हत्याकांड में जो है डिस्चार्ज मिल जाए, इस केस से बाहर निकाल दिया जाए उसे, क्योंकि उसका कोई लेना देना नहीं है sidhu moosewala जी के हत्याकांड में। जी हाँ, सही सुन रहे हैं, डेढ़ साल के बाद जो है ये बात सामने निकल कर आई है, जबकि आप सभी जानते हैं कि 29 मई 2022 को वो काला दिन, वो शाम का वक्त जब sidhu moosewala जी को बेदर्दी से मार दिया गया था, उनकी हत्या कर दी गई थी, गोलियां चली थी ताबड़तोड़, और उसके कुछ सेकेंड बाद ही जो है फेसबुक पर पोस्ट किया गया था कि हाँ हम जिम्मेदारी लेते हैं, Goldy Brar के द्वारा फेसबुक पोस्ट किया गया था, हम जिम्मेदारी लेते हैं। लॉरेंस की तरफ से जो है ये जिम्मेदारी ली गई थी कि उसने sidhu moosewala जी का कत्ल करवाया, हत्या करवाई थी। लेकिन अब आपको बता दें वो मुकर रहा है, वो साफ तौर पे कह रहा है कि मेरा कोई हाथ नहीं है सिद्धू के हत्या में, जिसके बाद से फैंस गुस्से में हैं और आग बबूला हो रहे हैं। उन्होंने गुस्से में आकर यहां तक जो है ट्विटर पर ट्वीट कर दिया कि एक बार तू बाहर निकल, फिर तुझे हम दिखाते हैं कैसे बचता है तू। इस वक्त वो जेल में है और वीआईपी ट्रीटमेंट ले रहा है, वो जेल से बाहर निकलना भी नहीं चाहता है। दोस्तों, अगर वो बाहर आएगा तो वो बच नहीं सकता है, ये बात वो भली भांति जानता है, क्योंकि ये बात तो आप भी जानते हैं कि एक नहीं कई सारे केस जो है Lawrence Bishnoi पर है, अनगिनत केस कह सकते हैं Lawrence Bishnoi पर है, और वो बचकर जो है जेल में रह रहा है। वही उसका 5 स्टार होटल है, क्योंकि होटल से खाना आता है, वीआईपी ट्रीटमेंट मिल रहा है, बेड रेस्ट पर रहता है, जब मन करता है पेशी में जाता है, जब मन करता है नहीं जाता है। सिद्धू के फादर इस वक्त जो है साफ तौर पे कह रहे हैं कि लॉरेंस की याचिका पर बोलते हुए मूसेवाले के पिता ने कहा कि दो चेहरे बेनकाब हो गए हैं आज डेढ़ साल बाद मेरे श्रवण पुत्र के, पुत्र के हत्या के बाद। कम से कम जो पद आपके पास है उन पर बने रहे। ये बात जो है सिद्धू के फादर ने कही है। बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट है वो, पहले भी डिसअपॉइंट थे, पहले भी असंतुष्ट थे पंजाब सरकार से और अब भी हैं और रहेंगे, क्योंकि उन्होंने अपना एकलौता पुत्र खोया है और उसके बाद जो है उन्हें जस्टिस भी नहीं दिया जा रहा है, जबकि उन्होंने सारे सबूत, सारे गवाह जो है पेशी के दौरान कोर्ट में पेश किया, उसके बावजूद भी ये हश्र हो रहा है उनके साथ। बहुत ज्यादा नाराज है, गुस्से में है। ट्विटर पर कुछ आज हैशटैग और कुछ ट्वीट्स जो है ट्रेंड कर रहे हैं, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस ट्वीट को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फैंस कितने ज्यादा गुस्से में हैं और कितने ज्यादा डिसअपॉइंट हैं वो सरकार के इस फैसले से। अभी फैसला नहीं आया है, लेकिन उन्हें लॉरेंस के वकील ने जो है अर्जी लगाई है और हो सकता है कि उसे डिस्चार्ज मिल जाए sidhu moosewala केस में, क्योंकि बहुत ज्यादा नोटों की बंडल है लॉरेंस के पास, किसी को भी खरीद सकता है। जब जेल के अधिकारियों को खरीद सकता है तो कुछ भी कर सकता है। ये बातें हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि सिद्धू के फादर, सिद्धू के पेरेंट्स ने कई कई दफा ये बात कही और आज भी कही है उन्होंने, जब ये बात सामने आई कि वो डिस्चार्ज के लिए अर्जी लगा रहा है कोर्ट के अंदर। वेल, आप बताएं कि sidhu moosewala जी को आखिरकार जस्टिस ना मिलने की असली वजह क्या है? क्या सरकार मिली हुई है Lawrence Bishnoi से, ये वजह है, या कहीं और से उसे सपोर्ट मिल रहा है भरपूर? जरूर अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। साथ ही एक और अपडेट हम आपको देना चाहेंगे इस वक्त जो बड़ी अपडेट सामने आई है, लॉरेंस का गुर्गा और sidhu moosewala जी के हत्याकांड का मुख्य आरोपी जो है गिरफ्तार हुआ है। आज इस केस में, सिद्धू जी के केस में डेढ़ साल से फरार चल रहा था, अब जाकर जो गिरफ्तारी हुई है। दरअसल आपको बता दें 29 मई 2022 की शाम को जो जिस हथियार से सिद्धू जी की हत्या की गई थी वो हथियार इसी गुर्गे के शूटर ने जो है, लॉरेंस के गुर्गे ने ही उपलब्ध करवाई थी। आपको बता दें इसका नाम विक्की है। इतना ही नहीं, सिद्धू की माता charan kaur जी ने एक भावुक पोस्ट जारी किया है। सिद्धू की माता charan kaur जी लिखती हैं, आप सभी जानते हैं कि मानसा में सरकार द्वारा टिब्बा मेला का आयोजन किया गया, जिसमें टिब्बा को लाने वाले टिब्बा के बेटे का जिक्र तक नहीं किया गया था, जिसका नाम बच्चे से लेकर बूढ़े तक की जुबान पर है। लेकिन इससे साफ है कि सरकार मेरे बेटे से कितनी नफरत करती है, इसका अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं। लेकिन जब पत्रकार ने पूछा तो मेरे सम्मानित भाइयों ने मेरे बेटे के लिए न्याय की मांग की और कहा कि सरकार के दुर्व्यवहार के कारण मेरा बेटा मरा है। वहीं इस पोस्ट को शेयर करते ही sidhu moosewala की माता charan kaur जी के इस पोस्ट के नीचे जो है कमेंट्स की भरमार लग गई, मेला लग गया और फैंस ने एक ही बात लिखी, जस्टिस फॉर sidhu moosewala। तो आप भी अगर sidhu moosewala जी को जस्टिस दिलाना चाहते हैं तो जरूर कमेंट सेक्शन में अब तक नहीं लिखा है तो जरूर लिखिए hashtag justice for sidhu moosewala। धन्यवाद दोस्तों।